Hello friends, my name is Babu and I welcome you to my channel Lifeline King and another video दोस्तों आज की ये वीडियो ग्रो एक्प्लिकेशन में T-PIN कैसे जनरेट करते हैं उसके बारे में हैं तो दोस्तों अगर इस वीडियो पे आप आगए हैं और आपको नहीं पता है कि कैसे करते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और जाने की जरूत नहीं पड़ेगी इस वीडियो में मैंने step by step सारी चीज़े बताई हैं आप लाज तक देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा और दोस्तों इस वीडियो को चलिए अब टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं और आपसे एक request करना चाहूंगा कि हमारे इस चैनल को यहाँ पे एक red color की बटन दिख रहे होगी उसे दबा के subscribe कर ले और notification bell को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी नए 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 वीडियो क या जानकारी आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी वीडियो मिच नहों तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप फर्स दिन ही अपने share को बेज देते हैं तो आपको इसकी कोई ज़रूत नहीं लेकिन आप अगर share को hold करके रखते हैं तो आपको tip in की ज़रूत है तो चलिए mobile screen पे और grow application को open कर लेते हैं तो हमने ये grow application को open किया और उसके बाद आपको अपने photo या logo के उपर click करना होगा उसके बाद आपको account details के उपर click करना होगा उसके बाद आपके सामने personal details खुल के आ जाएगी उसके बाद आपको जो है यहां से इसको scroll down करते हुए नीचे जाना होगा तो चलिए मैं नीचे ग कर देना है उसके बाद यह dashboard पे आपको लेके चला जाएगा उसके बाद आप यहां पे जो है verify holding पे इस पे click करेंगे और उसके बाद आपके सामने एक नया interface खुल के आएगा जो पुछिस तरीके से होगा cdsl verify all holding cds उसके बाद verify पे click करेंगे और उसके बाद यह आपको लेक नमबर दोनों आपको नीचे डाल देना है और next पे click कर देना है तो मैं इसको डाल करके और इसको click करता हूं यह हो गया हमारा उसके बाद आपके mobile नमबर पर एक OTP आएगा जो आपको यहां पर डालना होगा उसके बाद next के ऊपर आपको click कर देना होगा तो यह OTP है हमारा ह हम इसको देखके और वहाँ पर डाल करके इसको next के उपर click करेंगे तो यह हमारा हो गया और उसके बाद आपको एक message दिखाई देगा thank you your tip in generated successfully उसके बाद आपके mobile number और email id पर tip in भेज़ दिया जाएगा वहाँ से आप इसको देख सकते हैं दूसरा एक आप message से भी देख सकते हैं अगर हमको देखना है तो message में भी जाके हम देख सकते हैं direct cut करेंगे message में आएंगे और यहाँ पर देखेंगे तो हमारा tip in generate होके आगे अब हमें जैसे कि किसी भी शेर को होल्ड करके रखना है तो उसके लिए हमारे डेक्स बोट पे आना होगा और वापस से वही प्रोसेजर करना होगा वेरिफाइ होल्डिंग उसके बाद वेरिफाइ यूस टीपिन अन ओटीपी इस पे हम किलिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने एक नया इंटरफेस खुलके आएगा ये टीपिन जो हमारा टीपिन बनके आया है उसे हम यहाँ पे डाल करके उसे वेरिफाइ करेंगे तो हमारे वेरिफाइ जैसे ही करेंगे हमारे मुबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा उस ओटीपी को हमें यहाँ पे डालना होगा और ओटीपी को डालने के बाद हमें वेरिफाइ करना होगा देखिए हमारे ये ओटीपी आ गया हमें इसे यहाँ से उठाना है और उसे यहाँ पे टाइप कर देना है जैसे हम इसे टाइप करेंगे और verify करेंगे हमारा काम खतम हो जाएगा इसके बाद हमें कुछ नहीं करना है हमारी holding एकदम complete हो जाएगी यह देखिए हो गया submit तो दोस्तों उम्मीद है आपको यह video पसंद आई होगी और video अगर पसंद आई है तो please इस video को एक like कर देना साथ में आपको एक बात और बताना चाहेंगे कि अगर आप जो है नीचे description में एक link दी हुई है grow application की अगर वहां से आप जाकर इसको download करते हैं और register करते हैं तो आपको 100 rupees मिल जाएंगे जो आप grow application में आप SIP कर सकते हैं और trading कर सकते हैं तो दोस्तों 100 rupees के लिए आपको वहां से जाकर उसको download करना होगा और register करना होगा और जैसे ही आपका registration successfully हो जाएगा आपको 100 rupees मिल गाएंगे तो दोस्तों इस video को यहीं पर समाप्त करते हैं और video पूरी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है